प्रयागराज में उमेश पाल हत्याकांड को अंजाम देने वाले शूटरों को लेकर एक नई खबर सामने आई है। सूत्रों की माने तो उमेश पाल की जान लेने वाले शूटर्स तकरीबन दो घंटे तक प्रयागराज में ही छिपे रहे थे। बता दें, उनको प्रयागराज से निकालने के लिए दोपहर में ही बैकअप प्लान की दो फॉर्च्यूनर गाड़ियां पहुंचा दी गई थी। हत्याकांड को अंजाम देने के दो घंटे बाद आरोपी उन्हीं फॉर्च्यूनर से भागने में कामयाब रहे। वहीं आपको बता दें, उसी रात आठ बजे के लगभग एक फॉर्च्यूनर का रायबरेली टोल पर लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। बता दें, यूपी पुलिस अब तक आरोपियों तक नहीं पहुंच सकी है। उमेश पाल हत्याकांड को पूरा एक हफ्ता बीत चुका है। सरेआम गोलियां बरसाने वाले शूटर्स तो नहीं पकड़े गए, लेकिन इस हत्याकांड के बाद से माफिया अतीक अहमद पर सबूतों का साया मंडराने लगा है। भाई, बच्चों और पत्नी समेत अतीक अहमद पर केस दर्ज हुए हैं और उससे जुड़े कई लोगों की पुलिस ने जमकर खबर ली। यूपी एसटीएफ अतीक के गुर्गों पर लगातार शिकंजा कस रही है। अब बड़ा सवाल ये है कि इसमें सात किरदार कब गिरफ्तार होंगे। अतीक अहमद माफिया डॉन, खालिद जमीम उर्फ अशरफ अतीक का भाई, शाइस्ता परवीन अतीक की पत्नी, मोहम्मद असद अतीक का बेटा, अरबाज अतीक का ड्राइवर, गुड्डू मुस्लिम अतीक का बमबाज, गुलाम अतीक का शूटर, साबिर अतीक का शूटर, सदाकत खान साजिशकर्ता। प्रयागराज में उमेश पाल हत्याकांड का सारा किस्सा बस इन्हीं किरदारों के इर्द गिर्द घूम रहा है। ये अतीक अहमद और उससे वास्ता रखने वाले किरदार हैं जिनकी पहचान उत्तर प्रदेश की एसटीएफ ने प्रयागराज में उमेश पाल हत्याकांड के बाद की है। सिर्फ इतना ही नहीं, इन तमाम किरदारों का उस हत्याकांड या उसके बाद क्या-क्या रोल रहा, उसका भी खुलासा पुलिस कर चुकी है। बता दें, प्रयागराज में हुए उमेश पाल हत्याकांड में अब तक पुलिस और यूपी एसटीएफ की नज़र में आ चुके आरोपियों पर लगातार शिकंजा कसा जा रहा है। गुजरात के अहमदाबाद की साबरमती जेल में बंद उत्तर प्रदेश का माफिया डॉन अतीक अहमद के इशारों पर ही प्रयागराज में गोलीकांड हुआ और उमेश पाल की हत्या हुई। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए इन खबर के।